नमस्कार जैसे किष्णा में राकेश आपका शिवान इस्टू चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ ये मेरी एस्ट्रोजिकल स्रीज का लेक्चे नमबर 33 चल रहा है जिसका पार्ट 2 है में पार्ट 1 इसे पहले में बना चुका हूँ और जैसकि मैं आपको बताया है कि मैं इस कुण्डली के अंदर संतान के बारे में क्योंकि बहुत लोगों का normal question होता है कि संतान कब होगी कैसी होगी क्या होगा, male होगा, female होगा इस तरी questions बहुत होते हैं तो उन सब का जवाब देने के लिए इस पांचे भाव को कैसे complete study किया आता है ये इस पर मैं वीडियो पूरी बना रहा हूँ और इसके पांचे पार्ट बनेंगे लेकिर आपको वो पार्ट सारे देखने के बाद पूरा-पूरा ध्यान हो जाएगा पूरा-पूरा ध्यान इस बात का हो जाएगा कि आप किसी भी कुर्णली के इंदर थोड़ा टाइम लगा के आप बता सकते हैं कि इसमें संदान की इस्तिती क्या है क्योंकि यह बहुत सिंपल टॉपिक नहीं है संदान वाला जैसे आप ग्रंथ पढ़ेंगे गर आपसमें तो उसमें आप ग्रहे लिखा रहता है कि ये ग्रहे अगर पांचवे भाव में है या वो ग्रह नावे भाव में है या वो आला ग्रह आठवे भाव में है तो साथ बच्चे होते हैं अगर ऐसा है तो बच्चों का योग नहीं होता ये जब योग थे जब हमारा पुराना टाइम था जब कभी family planning systems available नहीं थे तब तो ये सब चीजें चलती थी आप जब की family planning systems available level हैं तो ये सब चीजें नहीं चलबाती हैं इसमें आपको properly देखना पड़ता है कि जब desire होती है तभी आपको देखना है कि आपका male child होगा या female child होगा तो वह मैंने आपको पहले वाले वीडियो में कुछ योग और आपको कैसे male child कैसे वह प्रामिस करती है कुड़ी या न संतान के लिए और D7 के बिना study के मतलब तो एक ऐसी कुड़ी है जिसको alone study किया जाता है for children purpose तो D7 के बिना study के आप कोई भी ठीक से authentic जवाब दे ही नहीं सकते तो जरूरी है कि D7 की आपको realize करना आना चाहिए ठीक से जो की बहुत important है D1 के बाद अब D1 के बाद D7, D7 का रखे हैं हम लोगों ले पार्ट 7 पार्ट करेंगे को 30 degree की एक राशी होती है और 7 पार्ट के चाहर देगरी 17 बिनाट का एक पार्ट आता है तो इसका मतलब हुआ पहला पार्ट हुआ जीरो से 4 देगरी 17 मिनाट तक दूसरा पार्ट हुआ यहां से आठ डिगरी 34 बिनाट त चीस मिनट तक छटा पश्रेज जगरी तैस्ट तक और साथ वां तीस डिगरी तक तो इस तरीक से यह साथ पार्ट हमारे इसमें कहलाते हैं अब यह साथ पार्ट जो है इनका और भी इंपॉर्टन से मैं आपको थोड़ा बताऊंगा कि इनको भी नाम दिया गया है चार छीर तो इसमें आप मोटा मोटा यह देखिए कि यह आपके साथ पार्ट इस तरीके से बन जाते हैं और इनको बनाने का तरीका क्या है आल्दो आप सॉफ्ट्वर के हिसाब से कुंडली D7 की डिजाइन कर सकते हैं शोड़स वाले उसमें जाएंगे आप तो सब चीजे कुंडली D1, D9, D7, D10 सब आपको मिल जाएंगी पर फिर भी मैं आपको थोड़ा बताने जा रहा हूँ कि बाइचांस आपके पास यह कुंडली किसी की अवेलेबिल है और आप संतान की स्टडी करना चाहते हैं तो आप कैसे D7 की चार्ट को पहले डिराइव करें कैसे बना लें तो D साइन से स्टार्ट होगी काउंटिंग अभी आप इसका बतलब लिए से पार होगे मैं आपको बता हूँ अभी कैसे एक्जांपिल देखे और अगर इवन साइन है कहीं भी तो काउंटिंग स्टार्ट होगी सेवन्थ साइन से कैसे अब हम बताते हैं देखिए यह D1 286 सवाच्छा वजे सुबह के दिल्ली का एक फिमिल कुंडली है इसी कुंडली को मैं सारे पार्ट में रखने जा रहा हूँ ताकि आप लोगों को हर चीज से लिंक हो सके अब इसमें आप देखिए कि यह धनू लगन की कुंडली है धनू लगन क्या होता है और साइन होता ह और साइन है अब धनू लगन और साइन है लगन है कितना 16 डिगरी 48 मिनिट का तो कौनसे पार्ट में गया 16 डिगरी 48 मिनिट गया 4 पार्ट में क्योंकि 4th part जो है वो 12 degree 51 minute से 17 degree 8 minute तक है तो 4th part में गया तो 4th part क्या हुआ आपका 4th part में जब आपका गया तो आप जिस sign में आपका हुए है उसी sign से आप स्टार्ट करेंगे same sign से जैसे आपका ये धनू में था लग न तो धनू से स्टार्ट कीजिए धनू फिर आपका मकर फिर कुम्ब और फिर मीन 4th sign मीन आगया आपका 4th part तो इसका मतलब जो यहां लगन बना सब्तान चागा वो 12 बना आप समझ गए है क्योंकि लगन आपका धनू राशी है धनू राशी लगन की वैल्यू है इसके हमने दिखा किस पार्ट में आता है तो यह आता है 12 डिग्री क्यान मिनट से 17 डिग्री ठार 8 मिनट की बीच में यानि 4th part में तो कांटिंग कहां से स्टार्ट करेंगे क्योंकि धनू लगन है विशाम लगन है और साइन है तो सेम जाए से स्टार्ट कांटिंग होगी यानि धनू से स्टार्ट होगी और धनू से स्टार्ट करके 14 साइन जो आएगा वो मीन का आजाएगा तो यह इसका लगन बन जाएगा तो इस तरीके से हम इसको 12, 12, 13, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 यह हमने बना दिया आपका बुद्ध है पहले बुद्धी को लेते हैं कि बुद्ध कहां बेठेगा इसमे बुद्ध की वैल्यो देखी 23, 26 मिनट का है बुद्ध 23, 27 मिनट का मतलब यह हुआ कि यह 21, 25 मिनट से 25, 43 मिनट के अंदर ही आ गया यानि यह 6th पार्ट में आ गया इसमें से स्टाट किया धनू, मकर, कुम्ब, मीन, मेश, वरश छटा साइन आ गया, छटा पार्ट हो गया तो वरश हो गया तो यह बुद्ध कहां चला गया, वरश में चला गया मरकरी वरश में हो गया आप जैसे इवन साइन का लेते हैं एक एक्जाम्पल इवन साइन आपका यहां देखिए यह वाला है इवन साइन वीनस का हम देखते हैं कि वीनस कहां बैठा है वाई आपका तीन ग्रहें हैं वीनस, जुपिटर, सन और आपके तीन ग्रहेंस के अंदर बैठे हुए हैं तो हम देखते हैं कि यह कहां बेटे हुआ है तो आगर आप Venus का देखे तो Venus आपकka है 2 degree 18 मिन्ट का 2 degree 18 मिन्ट यानि कि यह पहले part में आता है 0 से 4 degree 17 मिनट तो पहले 17 में आता है सब्थ सब्थाम्चा में लिकिन यह सब्थ सब्थाम्चा counting वहाँ से start होगी क्यूंकि यह some sign है लसफ़ी से साथवे राशी जो आपकी आती है तो दसफ़ चाथवी राशी है क्यों ही दस ग्यारा बार्ण एक बार थी दो तीन चार एक दो तीन चार पाँच छसब यहांसे हम लेखते हैं कि sun कहां बैठता है sun का अगर हम देखेंगे आप sun देखते हैं sun में sun की जो डिगरी है वो है 2 डिगरी 56 मिनट ये भी आपका first part में ही बैठता है और चुकि ये 10 नमपर राशी में है sum राशी है तो इसी counting भी अपनी से 7 नमबर से start होगी और अभी हमने इसका 7 नमबर की counting की थी कि कर्ग आता है तो कर्ग राशी में भी sun भी आपका वेनस में भागिया अब देखते हैं कि हमारा Jupiter किसमें आता है तो देखें Jupiter है 28 डिगरी 8 मिनट्स का अब Jupiter 28 डिगरी 8 मिनट्स का हुआ तो कौन से part माया last part में साथवे part में क्योंकि 25 डिगरी 43 मिनट्स से 30 डिगरी तक कर ये part है तो साथवे part माया लेकिन सम साइन में है Jupiter Jupiter आपके सम साइन के अंदर है इवन साइन में है तो counting कहा से start होगी इस से साथवे राशी से तो साथवे राशी करी देखिए 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4 तो counting यहाँ से start होगी कितल तक जाए counting क्यों साथवे part में है तो साथ तक जाए ये counting तो 4 आ गया पहले 5, 6, 7, 8, 9, 3, 3, 6 और 1, 10 यह सेवन्थ part आ गया इसका मतलब यह हुआ कि हमारा जो Jupiter है वो मकर राशी में जाएगा यह हमारा बोटर बोटा निकल गया अब अगर हम देखें मून को तो मून अगर हम निकालना है तो मून भी हमारा सम राशी में इवन राशी के अनगर है तो इवन का फंडम मैंने आपको बताया कि जो counting स्टार्ट होगी वो सात्वी राशी से होगी लेकिन उससे पहले देखना है कौन से पार्ट में जाएगा 23 डिगरी 6 मिनिट का है तो 21 डिगरी 25 मिनिट से 25 डिगरी 43 मिनिट वाले पार्ट में जाएगा यानि यह 6th पार्ट में होगा तो 6th पार्ट में होगा पहले तो हम counting देखें कहां से start करेंगे counting हम start करेंगे इसकी हमारा यह मून है 12 राशी में तो साथवी राशी इससे 12 एक दो तीन चार पांच छे तीन तीन छे एक साथ यह नंबर ने हमारा आ गया तो छेटी राशी आ गई साथवी यहां से counting start हो गी अब कहा तक 6 पार्ट तक क्योंकि छटे पार्ट में है 23 की 26 मिनट का होना सी है छटे पार्ट में है 21 से 23 की 25 के बीच में तो 6 तक जैए 6 पार्ट तक जैए 6 तक counting होगी तो 6 7 8 9 10 और 11 यह मैं कुम्ण राशी में आपका चंद्र५ हा गया कगे इस तरह में चंद्रमा की even sign है तो सीरीस ये बात है counting इस sign से साथवे sign से होगी लेकिन कहां तक होगी वो count करने है पहले तो पहले तो हम देखते हैं कि इस से साथवा sign कौन सा है 8 9 10 11 12 1 3 3 6 और 2 तो counting 2 से start होगी और counting जाई कहां से यानि versus counting स्टाट होगी और जाई कहां तक क्योंकि ये इसकी value है 13 degree 4 minutes और 13 degree 4 minutes हमारा आता है 14 पार्ट में 12 degree 5 minutes से लेके 17 degree 8 minutes के बीच में 14 पार्ट में आता है तो आगे 4 तक जाई गी counting इसकी तो 2 3 4 5 1 2 3 4 4 पार्ट होगे न हमारे तो 4 पार्ट में आ गया है दो से start किया है पहला पार्ट दूसरा तीसरा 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 चौथा और चौथा पांचवा होगी तो पांचवा पांचवा पार्ट यानि सिंग राशी में से अगर और अगर मालिया ग्रह और साइन के अंदर है तो यह बात तो पकी है कि ौर्ट साइन में सेम साइन से स्टार्ट होती है यानि हमें बुद्द की पोजिशन निकालते हुए और लगन की position निकालते हुए धनू से ही start करना पड़ेगा लेकिन बुद्ध की position निकालते हुए धनू से कहा तक जाएंगे हम लोग बुद्ध जेके हम लोग यह चार्ट त्यार कर लेते हैं मुझे आशा है कि आपको यह चार्ट पूरा समझमा आया होगा यह मैं थोड़ा आपको थोड़ा यतने भी टूल्स हैं संतान स्टडी करने के लिए उनसे एक व्यूप कर रहा हूं तो यह बहुत जरूरी है यहां तक आपको समझा गया तो आपको डीवन से देखना समझमा आगया और डीवन साठ कैसे बनाते हैं वो समझमा आगया आगे मैं आपको अनलेसिस करना बताऊंगा इनका लेकिन उससे पहले एक चीज और बता हुआ जिनको बीज सुठ और छेत्र सुठ बोलते हैं और संतान्तिती बोलते हैं वो तीनों चीज भी देखने के लिए जरूरी है सब चीजों को तो यह अभी हम देख रहे हैं जनरल जनल के किस से हम निकालें कंफर्म करें कि कुंडली में चल प्रॉमिस है तो इस से आने वाली वीडियो में आपको उनके बारें बता हुआ आशा करता हुआ उनको यह वोडियो बहुत पसंद आई होगी आपको पसंद आई है तो कालेड़ी सस्प्राइब जरूर कीजेगा जितना सब्सक्राइब करेंगे उतनी मेरी मोटीवेशन इंक्रीज होगा उत आणिवा जशीक्रिष्णाव